हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम लोग ये डिस्कस करेंगे, अगर हम लोग अपनी car insurance policy को रिन्यू नहीं कराते तो हमें उसका क्या क्या नुकसान भुगतना पड़ सकता है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब आप लोग जरूर कर लीजिएगा। तो according to IRDAI, insurance regulatory and development authority of India, ये एक बॉडी है हमारी इंडिया में जो पूरा इंश्योरेंस सिस्टम को रेगुलेट करती है, ठीक है। अगर आप लोग ऑनर हो अपनी गाड़ी के, फोर व्हीलर के, तो आपके लिए ये बिल्कुल कंपलसरी है, क्योंकि अगर आप लोग इंश्योरेंस नहीं कराते हो अपने फोर व्हीलर का तो आप लोग इलीगली अपनी गाड़ी को चला रहे हो, तो इसके लिए आपको penalty भी भुगतनी पड़ सकती है, साथ साथ जेल भी हो सकती है, या आपकी जो गाड़ी है वो जब्त भी हो सकती है, ठीक है। 5 ऐसे नुकसान आप लोगों को झेलने पड़ सकते हैं अगर आप लोग अपनी पॉलिसी को टाइम से रिन्यू नहीं कराते हो। सबसे पहले आपको बता देता हूं कि मान लो एक साल कंप्लीट हो गया और आप लोगों ने अपनी पॉलिसी रिन्यू नहीं कराई, तो एक साल कंप्लीट होने के बाद भी ना 30 दिन से लेकर 90 दिन तक कंपनी आप लोगों को समय देती है, उसको ग्रेस पीरियड बोला जाता है, कि आप लोग अपनी जो पॉलिसी है उसको रिन्यू करा सकते हो। अगर मान लो वो 90 दिन भी क्रॉस हो गए, 90 दिन के बाद क्या होगा, तो 90 दिन के बाद आपका जो लीगली कॉन्ट्रैक्ट हुआ होगा ना इंश्योरेंस पॉलिसी के साथ में, कंपनी इंश्योरेंस कंपनी है और आप पॉलिसी होल्डर हो, तो आप लोगों के बीच में एक म्यूचुअल लीगली कॉन्ट्रैक्ट होता है जब हम इंश्योरेंस पॉलिसी खरीदते हैं, ठीक है, तो वो खत्म हो जाएगा। अब इंश्योरेंस कंपनी की कोई भी जिम्मेदारी आपके प्रति नहीं बनती। अगर कल को कुछ भी एक्सीडेंट होता है या किसी की एक्सीडेंट में डेथ वगैरह होती है या कुछ भी नुकसान होता है, आप क्लेम करने के लिए एप्लीकेबल नहीं रहोगे, ठीक है। तो सबसे पहला नुकसान आप लोगों को मैं बताता हूं कि आप लोगों को क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले नुकसान आप लोगों को झेलना पड़ेगा कि कोई भी कवरेज या मतलब कुछ भी आपकी प्रोटेक्शन जो होगी वो वैलिड नहीं होगी। सपोज करो आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है, तो आप लोग सबसे पहले क्या करते हो, आप लोग इंश्योरेंस कंपनी में क्लेम करते हो, ठीक है। तो जब आप लोगों ने पॉलिसी रिन्यू ही नहीं कराई है तो इसका मतलब 90 दिन भी क्रॉस हो गए तब भी आपने कुछ नहीं कराया। अब इंश्योरेंस कंपनी की कोई जिम्मेदारी नहीं है, उनका और आपके बीच का लीगल जो कॉन्ट्रैक्ट है वो टूट चुका है, कुछ भी प्रोटेक्शन जो है आप लोगों को नहीं मिलेगी, आप अंडर कवर्ड नहीं रहोगे, ठीक है। तो जो भी नुकसान होगा आपको खुद अपनी जेब से जो है वो भरना पड़ेगा, ठीक है। नंबर 2, आप लोगों को पता होगा No-Claim Bonus मिलता है, वो एक एज ए discount के रूप में मिलता है पॉलिसी के अंदर। तो आप लोगों ने अगर 30, 40, 50% भी जो भी बीच में उनकी कैलकुलेशन होगी उसके हिसाब से जो आपने कमाया होगा वो No-Claim Bonus आपका लैप्स हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, आप लोगों को कभी नहीं मिलेगा। फिर अगर कभी आपको जरूरत पड़ेगी ना, आप कभी दोबारा से पॉलिसी को अपनी जनरेट करते हो तो आपका शुरू से वो काउंट होगा, ठीक है। तीसरा आपको कॉन्सिक्वेंस बता देता हूँ, लीगल कॉन्सिक्वेंस आएंगे। सपोज करो, जैसे एक एग्जांपल देता हूं आप लोगों को कि बिना ड्राइविंग लाइसेंस के ना आप लोग गाड़ी नहीं चला सकते हो, वो इलीगल होता है, आप लोगों को penalty पड़ती है या कुछ सजा का भी प्रावधान होता है, ठीक है। इसी प्रकार से जो हमारी इंश्योरेंस पॉलिसी होती है वो लिंक होती है हमारे ड्राइविंग लाइसेंस से।
अगर आप लोग बिना इंश्योरेंस पॉलिसी के गाड़ी चलाते हो या पकड़े जाते हो तो गाड़ी जब्त भी हो सकती है, सजा भी हो सकती है और penalty तो भाई पड़ेगी पड़ेगी, और आपका जो लाइसेंस है वो भी आपका जब्त या सस्पेंड हो सकता है। तो चौथा नुकसान आपको क्या झेलना पड़ेगा, गाड़ी का दोबारा रीइंस्पेक्शन होगा। अगर इन केस आप कभी पॉलिसी को दोबारा जनरेट कराना चाहते हो, वही सेम प्रोसेस होगा, दोबारा से सब चीजें होंगी। और इस केस के अंदर ना कई बार ऐसा भी देखा गया है कि जो प्रीमियम होता है ना वो कई बार बढ़ के भी आता है। लोग हमेशा प्रीमियम कम करने के चक्कर में पड़ते हैं, बट आप जो पैसा बचा रहे हो, सोच रहे हो, उसमें आपका प्रीमियम बढ़ के भी आ सकता है, तो ये नुकसान होगा। और पांचवा नुकसान दोस्तों, सबसे important, third party liability. Suppose करो आप लोग एक्सीडेंट आपकी गाड़ी का हो जाता है और आप लोगों के पास तो इंश्योरेंस नहीं है, तो क्या होगा, सामने वाले का तो इंश्योरेंस है, उससे आपको कोई मतलब नहीं है, बट आप लोगों के पास में, मैंने ऑलरेडी पहले ही बताया था कि इंश्योरेंस दो प्रकार के होते हैं, एक होता है थर्ड पार्टी, दूसरा होता है आपका कॉम्प्रिहेंसिव या ऑन डैमेज। ठीक है, अब आप अपना डैमेज या अपना नुकसान कवर कराओ या ना कराओ, बट आप लोगों को थर्ड पार्टी सामने वाले का नुकसान जो है कवर कराना पड़ता है। अब आप लोगों के पास ना अपना कवर है ना थर्ड पार्टी आपने ली है, तो सपोज करो अगर कभी गाड़ी एक्सीडेंट हो जाती है, सामने जो थर्ड पार्टी है उसका जो नुकसान होता है, तो आप लोग एक तो लीगल जो भी एक्शन है वो लेने को आपके ऊपर तैयार हो सकता है, और जितना भी नुकसान होगा वो आप लोगों को अपनी जेब से पे करना पड़ेगा। अगर आप लोगों के पास इस केस के अंदर इंश्योरेंस होता है, इवन थर्ड पार्टी इंश्योरेंस भी होता, तब भी आप लोगों को अपनी जेब से कुछ नहीं देना पड़ता, insurance company third party claim के थ्रू उनका जो है सेटलमेंट कर देती। तो सोचो दोस्तों, ये जो 5 नुकसान मैंने आपको बताए हैं ना, ये कितने इंपॉर्टेंट हैं। ऐसा नहीं कि कुछ पैसे बचाने के चक्कर में या आलस के चक्कर में आप अपनी कार की पॉलिसी जो है रिन्यू कराना ही छोड़ दो। तो अब आपके ऊपर है, आप लोगों को इन झंझट में पड़ना है या नहीं पड़ना। ठीक, मैं सिर्फ आप लोगों को जो है बता सकता हूं। अगर आप लोगों को जानकारी पसंद आई है तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब आप लोग जरूर कर दीजिएगा। Thank you so much. जय हिंद।